नमस्कार साथियों, मेरा नाम है आर के सिंह। Sanskriti IAS के weekly current affair series में आप सभी का स्वागत है। इस सीरीज के अंतर्गत आज के एपिसोड में हम बात करने वाले हैं 8 से लेकर 14 सितंबर 2024 के बीच में जो महत्वपूर्ण भूगोल और पर्यावरण पारिस्थितिकी से जुड़ी हुई जो न्यूज़ थी उन पर हम बात करेंगे और संक्षिप्त रूप से उन पर प्रकाश डालेंगे। चलिए देख लेते हैं कौन-कौन सी न्यूज़ है। अगर न्यूज़ की बात करें तो ये सभी न्यूज़ हैं जिन पर आज हम चर्चा करने वाले हैं और एक-एक करके देखेंगे कि आखिर कौन से महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो आपको जानना चाहिए। जो पहली न्यूज़ है वो है टाइफून यागी, इसकी चर्चा हम करेंगे, ये आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकती है। इसमें हम देखेंगे कि आखिर ये टाइफून यागी क्यों चर्चा में है। तो हाल ही में टाइफून यागी दक्षिण चीन सागर जो साउथ चाइना सी है वहां पर इसका प्रभाव देखने को मिला, वहीं पर ये विकसित हुआ था और जापान मौसम विज्ञान एजेंसी जो जेएमए है उसी ने इसे नाम यागी दिया था। तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसमें अगर बात करें टाइफून की तो खास तौर पे जो साउथ चाइना सी वाला जो रीजन है यहाँ पर जो चक्रवात आते हैं उनको खास अलग क्षेत्रीय नाम टाइफून दिया जाता है। और इसकी अगर बात करें तो इस प्रकार के जो चक्रवात हैं यहाँ पर इसमें तेज हवाएं चलती हैं, अधिक वेग से चलती हैं और काफ़ी मात्रा में वर्षा होती है और इस कारण से ये चर्चा का विषय भी बना हुआ था और इसी कारण से ये आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से भी महत्वपूर्ण हो जाता है। अब देखिए यहाँ पर एक दो चीज़ें हैं जो आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकती हैं। जैसे अगर बात करें तो जो चक्रवात हैं इनकी उत्पत्ति और इनके स्थान के आधार पर दुनिया में जो अलग-अलग क्षेत्र है वहाँ पर उत्पन्न होने वाले सामान्य तौर पे देखें तो जो ट्रॉपिकल साइक्लोन है उनके क्षेत्रीय नाम भी होते हैं। जैसे अगर देखें तो ये देखिए वर्ल्ड मैप है और यहाँ पर अलग-अलग क्षेत्रों में जो चक्रवात जो साइक्लोन उत्पन्न होते हैं उनके नाम भी वहाँ के स्थान के आधार पर अलग-अलग हैं। जैसे देखिए ये जो पूरा कैरेबियन क्षेत्र है यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर जो चक्रवात आते हैं उनको एक खास नाम से जाना जाता है। अगर नाम की हम बात करें तो इस क्षेत्र में, इस कैरेबियन रीजन में आने वाले चक्रवात को हरिकेन्स बोला जाता है और है ये वही। और इसी को अगर इस क्षेत्र में आएंगे, यहाँ पर आएंगे तो आपको साइक्लोन्स देखने को मिलेगा। खास तौर पे जो ये इंडियन ओशियन जो क्षेत्र है यहाँ पर इसे चक्रवात बोला जाता है। ऐसे ही देखिए इधर अगर आएंगे तो आपको ये साउथ चाइना सी वाला जो रीजन है यहाँ पर आएंगे तो इसको टाइफून या टाइफू बोला जाता है। तो ये महत्वपूर्ण है। इसके अलावा क्या है कि अगर उत्तर पश्चिम ऑस्ट्रेलिया में आएंगे, यहाँ पर देखिए ये वाला जो रीजन है उत्तर पश्चिम ऑस्ट्रेलिया वाला, तो यहीं पर चक्रवात को विली विलीज बोला जाता है। तो ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो ये अलग-अलग क्षेत्रों में आपको देखने को मिलेगा। वहीं अगर पश्चिम अफ्रीका और जो संयुक्त राज्य अमेरिका वाला जो क्षेत्र है, ये वाला जो क्षेत्र है, यहाँ पर आएंगे तो इसी साइक्लोन को टॉर्नेडो बोला जाता है। तो ये इस अलग-अलग क्षेत्रीय जो स्थान है उनके आधार पर इनके नाम तय होते हैं। इन सभी प्रकार के जो तूफान हैं इनके वैज्ञानिक नाम सामान्य तौर पे उष्णकटिबंधीय चक्रवात के आधार पर हम देख सकते हैं। तो ये हमने देखा। इसके अलावा थोड़ा सा अगर देखेंगे तो जो चक्रवात होते हैं वो खास तौर पे देखें तो दो प्रकार के होते हैं। इनका जो वर्गीकरण किया जाता है वो दो भागों में किया जाता है, या तो वो उष्णकटिबंधीय चक्रवात होगा, ट्रॉपिकल साइक्लोन होगा, या फिर वो शीतोष्णकटिबंधीय चक्रवात होगा, टेम्परेट साइक्लोन होगा। जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात होते हैं इनकी जो उत्पत्ति है ये उत्तरी गोलार्ध में लगभग 8 डिग्री से लेकर 15 डिग्री अक्षांशों के बीच में सामान्य तौर पे जो महासागर के सतह है वहां पर इनकी उत्पत्ति होती है। ये जो महासागर है इनके पश्चिमी भाग में सामान्य तौर पे इनकी उत्पत्ति देखने को मिलती है, क्योंकि तापमान पूर्वी भागों की तुलना में अपेक्षाकृत पश्चिम भाग जो होते हैं, किनारे जो होते हैं महासागरों के, वहां पर अधिक होता है। यही नहीं, एक बात और आपको जानना चाहिए कि उत्तरी गोलार्ध में जो चक्रवात है इनकी जो दिशा है ये वामावर्त होती है, जबकि अगर दक्षिणी गोलार्ध में आएंगे, साउदर्न हेमिस्फीयर में आएंगे, तो वहाँ पर जो इसकी दिशा होती है वो क्लॉकवाइज होती है। ये आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। इसके साथ क्या है कि आपको ये भी जानना चाहिए कि जो चक्रवात है इसकी उत्पत्ति कैसे होती है, इसके अलग-अलग जो पार्ट हैं उनकी क्या विशेषताएं हैं, ये आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। इसके अलावा अगर देखें तो निर्माण के कारक कौन से हैं, किसी भी चक्रवात का जो निर्माण होता है इसके निर्माण के आवश्यक घटक कौन से हैं। तो देखिए इसके लिए तापमान जो होना चाहिए वो 27 डिग्री सेंटीग्रेड या उससे अधिक होना चाहिए, यानी जो सागरी सतह का जो तापमान है वो सामान्य से अधिक होना चाहिए। यही नहीं, मध्य क्षोभ मंडल में उच्च नमी भी एक महत्वपूर्ण कारक है। यदि क्षोभ मंडल में नमी अधिक होती है तो चक्रवात के उत्पन्न होने की संभावना अधिक होती है। अगला जो कारक है वो है हवा की औसत गति लगभग 120 किलोमीटर प्रति घंटा होनी चाहिए। यही नहीं, घूर्णन आरंभ करने के लिए जो कोरियालिस फोर्स होता है उसकी उपस्थिति अनिवार्य है, ये बात कही गई है। और इसके अलावा एक प्रारंभिक कह सकते हैं कारक है निम्न वायुदाब का क्षेत्र होना चाहिए, तभी क्या है कि चक्रवात की उत्पत्ति होती है। तो इस तरह से हमने देख लिया कि इसके निर्माण की उत्पत्ति के कौन से कारक हैं। अगला टॉपिक देख लेते हैं। अगला टॉपिक है भारत ने मालावी, जाम्बिया और जिम्बाब्वे को मानवीय सहायता भेजी है और इस कारण से ये न्यूज़ खासे चर्चा में रही है। अगर न्यूज़ की बात करें तो हाल ही में भारत सरकार ने मालावी, जाम्बिया और जिम्बाब्वे की जो सरकार है और वहाँ के लोगों को मानवीय सहायता उपलब्ध कराने के लिए खास कह सकते हैं कि प्रस्तुति की थी और वहाँ ये सहायता भेजी थी। मानवीय सहायता की बात करें तो मलावी को लगभग 1000 मीट्रिक टन चावल भेजा था। जाम्बिया की बात करें तो निर्धारित लगभग 2500 मीट्रिक टन मक्का में से क्या है कि 1300 मीट्रिक टन मक्का की पहली खेप भेजी जा चुकी है। अभी शेष जो खेप है वो आने वाले समय में भेजी जाएगी। जबकि जिम्बाब्वे की बात करें तो जिम्बाब्वे को भारत सरकार ने 1000 मीट्रिक टन चावल की मानवीय सहायता उपलब्ध कराई है। इस सहायता के पीछे अगर हम उद्देश्य की बात करें कि क्यों भारत सरकार ऐसा कर रही है, तो देखिए अल नीनो घटना के कारण उत्पन्न वहाँ जो गंभीर सूखे की समस्या है उस संकट से बचाने के लिए वहाँ के लोगों को सहायता प्रदान करने के लिए कह सकते हैं कि ये मानवीय सहायता भारत सरकार के द्वारा उपलब्ध कराई गई है। अब इसमें हमारे लिए एक चीज़ और महत्वपूर्ण बात हो जाती है कि आखिर यहाँ पर जिन देशों की चर्चा हो रही है ये हमारे लिए महत्वपूर्ण है। जैसे अगर बात करें जो जिम्बाब्वे है कि आखिर जो जिम्बाब्वे है इसकी भौगोलिक अवस्थिति कहाँ है, इससे जुड़ी हुई जो भौगोलिक विशेषताएं हैं, जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं वो भी आपको पता होना चाहिए। जैसे अगर बात करें तो जो जिम्बाब्वे है ये अफ्रीका में एक भूमि आबद्ध क्षेत्र है, यानी लैंड लॉक्ड कंट्री है। चारों तरफ से क्या है कि ये स्थलबद्ध है। इसके अलावा इसकी जो राजधानी है वो कहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, अगर उत्तर पूरब में जाएंगे तो यहाँ पर एक हरारे जो शहर है यही क्या है कि इसकी राजधानी है। तो जिम्बाब्वे की जो राजधानी है वो हरारे है। अब बात उठती है कि आखिर जो जिम्बाब्वे है इसकी जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वो किन देशों से लगती है। तो देखिए इसकी जो सीमाएं लगती हैं वो क्या है कि खास तौर पे जो नामीबिया है, मोजाम्बिक है, जाम्बिया है, बोत्सवाना है और दक्षिण अफ्रीका है। तो इधर से अगर आप देखेंगे तो देखिए ये बोत्सवाना, इसकी सीमा क्या है कि वो लगती है जिम्बाब्वे से। इधर देखेंगे तो नामीबिया आपको देखने को मिलेगा, नामीबिया के अलावा जाम्बिया आपको देखने को मिलेगा, इधर आएंगे तो मोजाम्बिक आपको देखने को मिलेगा, इधर आएंगे तो साउथ अफ्रीका देखने को मिलेगा, इधर बोत्सवाना देखने को मिलेगा। तो ये कुछ प्रमुख देश हैं जिनकी अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं जिम्बाब्वे से लगती हैं। इसके अलावा अगर बात करें तो जिम्बाब्वे में जाएंगे तो यहाँ की जो करेंसी है वो जिम्बाब्वे डॉलर है, ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे तो कुछ महत्वपूर्ण पर्वत, नदी, झील भी आपको देखने को मिल सकती है, ये आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकती है। तो इनके बारे में भी बेसिक जो जानकारी है आपको होना चाहिए। तो ये हमने देख लिया कि आखिर जो जिम्बाब्वे है इसकी भौगोलिक स्थिति क्या है। इसके बाद जो दूसरा देश है वो हमारा है जाम्बिया। अगर जाम्बिया की बात करें तो ये आपका जाम्बिया है जिसका मैप दिया गया है। तो इसको अगर हम देखें कि आखिर जो जाम्बिया है इसके दक्षिण में जो देश हैं उनको हम देख सकते हैं, कौन से देश हैं जिनकी सीमाएं इससे लगती हैं, ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर अगर देखेंगे तो नामीबिया आपको देखने को मिलेगा। नामीबिया की जो सीमा है वो क्या है कि वो किससे लगती है, वो जाम्बिया से लगती है। मोजाम्बिक की जो सीमा है वो क्या है कि जाम्बिया से लगती है। जिम्बाब्वे, अंगोला, ये कुछ महत्वपूर्ण देश है। इसके अलावा बोत्सवाना, तंजानिया जो कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य है, और इसके अलावा क्या है कि जो मलावी है इसकी भी सीमा क्या है कि जाम्बिया से लगती है। इसके अलावा अगर जाम्बिया की राजधानी की बात करें तो इसकी जो जाम राजधानी है, अगर इसके दक्षिण में आएंगे तो यहाँ पर क्या है कि जो लुसाका है वो क्या है कि जाम्बिया की राजधानी है। यही नहीं, अगर इसके मुद्रा की बात करें तो जाम्बिया की जो मुद्रा है वो जाम्बियन क्वाचा है, ये यहाँ की करेंसी है। इसके अलावा देखेंगे तो यहाँ पर कई सारे जो नदी है उनकी उपस्थिति भी आपको देखने को मिल सकती है। कुछ झील भी हैं जो जाम्बिया में महत्वपूर्ण है। यहाँ का जो सर्वोच्च स्थल है, सर्वोच्च पॉइंट है, हाईएस्ट प्लेस है, वो आपको यहाँ पर देखने को मिल सकता है। यहाँ का सबसे जो डीपेस्ट पॉइंट है वो इसके दक्षिण पश्चिम में देखने को मिलेगा। देखिए ये ठीक दोनों क्या है कि एक दूसरे के विकर्णवत उपस्थित है। तो ये हमने देख लिया कि जाम्बिया जो है उसकी स्थिति, भौगोलिक स्थिति क्या है। इसके अलावा आप बात कर लेते हैं किस देश की, वो मालावी की, क्योंकि मालावी भी क्या है, चर्चा है। यहाँ भी भारत सरकार ने मानवीय सहायता उपलब्ध कराई है। तो इसकी अगर बात करें तो जो मालावी है, ये मालावी दक्षिण पूर्वी अफ्रीका में भूमि से घिरा हुआ एक देश है। ये भी क्या है कि एक तरह से स्थलबद्ध देश है। दक्षिण अफ्रीका के बगल में आप जाएंगे तो ये आपको देखने को मिलेगा। यानी मूल रूप से क्या है कि ये अफ्रीकी महाद्वीप का एक महत्वपूर्ण लैंड लॉक्ड कंट्री है। यहाँ पर अगर बात करें इसकी सीमा किन किन देशों से लगती है तो देखिए इधर से देखेंगे तो मोजाम्बिक आपको देखने को मिल सकता है, जाम्बिया और तंजानिया। तो देखिए तीन देश आपको यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। पहला क्या है कि यहाँ पर मोजाम्बिक आपको देखने को मिलेगा, दूसरा जो देश देखने को मिलेगा वो आपको तंजानिया देखने को मिलेगा और तीसरा जो आपको देखने को मिलेगा वो जाम्बिया। तो ये तीन देश हैं जिनके द्वारा ये घिरा हुआ है। खास तौर पे अगर इसके राजधानी की बात करें तो जो लिलोंगवे है ये इसकी राजधानी है और यहाँ की जो करेंसी है वो मलावी क्वाचा है। तो ये हमने देख लिया इन तीन देशों के बारे में जो प्रमुख महत्वपूर्ण भौगोलिक बातें हैं। अगला न्यूज है, पराग्वे नदी का जल स्तर पिछले सौ वर्षों में सबसे कम स्तर पर है। इस कारण से ये जो नदी है ये खास तौर पे चर्चा में है। अगर बात करें कि आखिर जो ये नदी है पराग्वे नदी क्यों चर्चा में है, तो देखिए अमेजन वर्षावन में सूखे के कारण पराग्वे नदी का जो जल स्तर है, अगर पिछले इतिहास की बात करें तो लगभग 100 वर्षों से अधिक समय में अब तक सबसे कम स्तर पर ये नदी है। इस कारण से ये नदी खास तौर पे चर्चा में बनी हुई है। तो इसके बारे में ये भी पता होना चाहिए कि ये जो नदी है क्यों महत्वपूर्ण है और इसकी जो मुख्य विशेषताएं हैं ये आपको पता होनी चाहिए। जो पराग्वे नदी है, देखिए ये आपको पराग्वे नदी देखने को मिल रही है। इसके अलावा अगर इसकी विशेषताओं की बात करें तो मूल रूप से क्या है कि कहाँ की ये नदी है, तो ये दक्षिण अमेरिका की नदी है। दूसरी बात करें तो दक्षिण अमेरिका में जो नदियां हैं उनमें क्या है कि सबसे बड़ी नदियों में ये पांचवें नंबर की सबसे लंबी नदी है। यही नहीं, अगर इसके उद्गम की बात करें कि कहाँ से ये नदी निकलती है तो ब्राजील के माटोग्रोसो जो पठार है, जो प्लेटू है, वहीं से ये निकलती है। खासतौर पे जो ब्राजीलियन उच्च भूमि है, जो ब्राजीलियन हाईलैंड है, वहाँ से ये नदी निकलती है और फिर आगे बढ़ते हुए क्या है कि ये पराग्वे की सीमा के साथ निकलते हुए पराना नदी में आप देखिए, यहाँ पर आप देखेंगे तो फिर आकर क्या है कि ये पराना नदी में आकर मिल जाती है। तो इस तरह से क्या है कि ये इसका जो उद्गम होता है ब्राजीलियन हाईलैंड से होता है और फिर ये पराना नदी में आकर मिल जाती है। इसमें महत्वपूर्ण बात दो तीन चीज़ें और आपको देखनी होंगी। जैसे अगर बात करें कि जो पराग्वे नदी है इसकी कौन सी महत्वपूर्ण नदियां हैं, तो अगर महत्वपूर्ण नदियों की चर्चा कर ले तो देखिए इसकी महत्वपूर्ण नदियों में रियो नेग्रो नदी है, मिरांडा नदी है, कुयाबा नदी है, आपा नदी है, बरमेजो नदी है। ये इसकी कुछ महत्वपूर्ण नदियां हैं। यही नहीं, यह नदी बोलीविया, अर्जेंटीना, ब्राजील और पराग्वे से होकर गुजरती है। देखिए चार देशों में क्या है कि ये अपवाहित होती है और यह पराग्वे और ब्राजील और इसके साथ क्या है कि पराग्वे और अर्जेंटीना के बीच में प्राकृतिक सीमा का भी निर्धारण करती है। तो ये हमने देख लिया इस नदी की विशेषता। अगला जो न्यूज है वो क्या है कि UP से है, उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश में विश्व का देखें तो पहला एशियाई राजगिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र स्थापित हुआ। इस कारण से खास तौर पे ये चर्चा में रहा है। बात करें तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जटायु संरक्षण और प्रजनन केंद्र का उद्घाटन किया है। इसकी जो स्थापना है वो UP के महाराजगंज जिले के कैपियरगंज रेंज में की गई है और इस कारण से ये खास तौर पे चर्चा में रहा है। यह एशियाई राजगिद्ध जो है, लाल सिर वाला जो गिद्ध है, उसके लिए विश्व का पहला संरक्षण और प्रजनन केंद्र होगा। इस कारण से खास तौर पे ये चर्चा में था। थोड़ा सा इसके बारे में हम देख लेते हैं। एशियाई जो राजगिद्ध है, तो एशियाई राजगिद्ध पहले पूरे भारत में पाए जाते थे, लेकिन खास तौर पे एक दवा जिसके कारण से कहें तो डाइक्लोफेनाक है, इस दवा के कारण इन पक्षियों की जो संख्या है वो काफ़ी कम हो चुकी है। और ये अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक संरक्षण संघ जो IUCN है उसकी रेड लिस्ट में गंभीर रूप से संकटग्रस्त प्रजाति की श्रेणी में भी सूचीबद्ध हो चुके हैं। यही नहीं, इन्हें वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची फर्स्ट में सूचीबद्ध किया गया। इस कारण से खास तौर पे ये चर्चा में रहे। तो ये न्यूज हमने देख लिया। अगली जो न्यूज है वो है टील कार्बन खास तौर पे ये चर्चा में है। हाल ही में जो केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान है उसमें टील कार्बन पर किए गए भारत के पहले अध्ययन में जलवायु अनुकूलन एवं लचीलेपन के लिए आर्द्र भूमि संरक्षण के महत्व पर प्रकाश डाला गया। जब से ये संरक्षण का प्रयास किया गया, इस पर एनालिसिस किया गया है, तब से खास तौर पे टील कार्बन चर्चा में बना हुआ है। थोड़ा सा इसके बारे में देख लेते हैं कि टील कार्बन होता क्या है। तो देखिए, गैर ज्वारी जो मीठे जल होते हैं उसकी आर्द्र भूमि जो होती है, दलदली जो भूमि होती है, उसी में संग्रहित जो कार्बन है उसी को क्या बोला जाता है, टील कार्बन कहा जाता है। खास तौर पे ये पारिस्थितिकी तंत्र स्थलीय वन पारिस्थितिकी तंत्र की तुलना में कार्बन संग्रहण एवं भंडारण में अधिक प्रभावी माने जाते हैं। इसी कारण से इनकी चर्चा भी हो रही है। और ये किसी अन्य प्रकार की अगर बात करें तो स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र की तुलना में क्या है कि अधिक कार्बन का संग्रहण और पृथक्करण कर सकते हैं। इस कारण से खास तौर पे ये चर्चा में बने हुए हैं। कार्बन का रंग आधारित जो वर्गीकरण है इसकी थोड़ी सी चर्चा कर लें। जो पर्पल कार्बन होता है ये वायु या औद्योगिक उत्सर्जन के माध्यम से प्राप्त कार्बन होता है। जो ब्लू कार्बन होता है ये समुद्री पौधों एवं तलछट में संग्रहित कार्बन होता है। जबकि जो टील कार्बन है ये मीठे पानी यानी मीठा जल एवं आर्द्र भूमि वातावरण में संग्रहित कार्बन होता है। यही नहीं, जो ग्रीन कार्बन है ये स्थलीय पौधों एवं नमी और वनों से संग्रहित कार्बन होता है। इसके अलावा भी कार्बन होते हैं, जैसे अगर बात करें तो ब्लैक कार्बन होता है जो जीवाश्म ईंधन के दहन से उत्पन्न होता है। ग्रे कार्बन होता है औद्योगिक उत्सर्जन के माध्यम से ये उत्पन्न होता है। जो ब्राउन कार्बन होता है ये कार्बनिक पदार्थों के अधूरे दहन से उत्सर्जित होने वाला कार्बन है। जबकि वहीं अगर रेड कार्बन की बात करें तो ये बर्फ एवं बर्फ पर जैविक कणों के माध्यम से निकलने वाला कार्बन होता है। तो इस तरह से हमने देख लिया कि इस हफ्ते जो महत्वपूर्ण भूगोल और पर्यावरण से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण खबरें थी उन पर हमने चर्चा की। तो आज के एपिसोड में इतना ही। नए एपिसोड में कुछ महत्वपूर्ण न्यूज़ के साथ फिर हाजिर होंगे, तो आप हमारे साथ बने रहें। इसके लिए धन्यवाद।